आज मैं प्रधानमंत्री मोदी से जुड़ा एक खुलासा करने जा रहा हूँ अगर ये न्यूज किसी चैनल में दिखाई गई हो तो आप मुझे बताएं अगर ये न्यूज किसी पेपर में छपी हो तो आप मुझे बताएं और अगर किसी कॉंग्रेसी नेता में दम हो तो इसे जूटा साबित करें आज मोदी जी ने चुपके से अपनी सेविंग मनी के 21 लाख रुपे सेनिटेशन वर्कर्स को डोनेट कर दिये हाल ही में मोदी जी जब कुम्ब मेले में गए थे तो वहाँ पर उन्होंने सफाई कर्मियों के पाउध होकर एक मिसाल पेश की थी लोग उनकी सदा के कायल हो गए थे उन्ही सच्छता सफाई कर्मियों के लिए मोदी जी ने अपनी सेविंग दोनेट की मोदी जी की अदा निराली है वो जन्हित का काम करते हैं तो भी कॉंग्रेसियों की तरह ढोल नहीं बीटते वैसे मोदी जी ने जो 21 लाख दान दिये हैं ये तो पूरी दुनिया और देश जानती है लेकिन इससे पहले वो 1 करोड 30 लाख रुपए गंगा सफाई के लिए दान कर चुके हैं और वो भी कोई धिंड़ोरा पीटे बिना अब आप सोचेंगे कि मोदी जी के पास इतने पैसे आये कहां से तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि हाल ही में मोदी जी दक्षिन कोरिया गए थे जहां उन्हें सी ओल पीस प्राइस के दोरान 1 करोड 30 लाख रुपए मिले थे वैसे अभी जादा दिन नहीं हुए मोदी जी को प्रधान मंत्री के रूप में जो भी इस मृती चिन्न मिले उसे उन्होंने निलाम किया और इससे मिलने वारे 3 करोड 40 लाख रुपयों को नमामी गंगे के लिए दान दे दिया वैसे एक जानकारी और दे दूँ मोदी जी को 2015 तक जो भी उपहार मिले उन्होंने उसकी निलामी करवाई और सुरत में हुई इस निलामी से 8 करोड 33 लाख रुपय मिले उसे भी उन्होंने नमामी गंगे मिशन में लगा दिया मुख्यमंत्री रहते हुए मोदी जी ने ऐसे कई बड़े काम किये जैसे ही वो मुख्यमंत्री पर छोड़ने लगे तो उन्होंने अपनी बच्चत के 21 लाख रुपय सरकारी करमचारियों की बेटियों के लिए दान कर दिये और तो और इस से पहले मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने करीब 90 करोड रुपय कन्या केलवनी ट्रस्ट में दान किये थे ताकि बेटियों को सिख्षा मिल सके अब जरा आप सोचिए आपको कैसा नेता चाहिए जो भरष्टा चार के जरीए आपके एक एक पैसे को खा जाए या फिर ऐसा नेता जो अपनी सेविंग का एक एक पैसा गरीबों को दान में दे दे सोचिएगा जरूर झाल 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 झाल